नमस्कार ये आकाशोनी पटना है अब आप खालिद रशीद से प्रादेशिक समाचार सुनिए पहले मुख्य समाचार प्रधान मंतरी नरेंदर मुदी कल किसान समाद निधी यूजना के अंतरगत 9 करोड से अधिक किसान परिवारों के खाते में 18,000 करोड से अधिक किराशी अंतरित करेंगे केंड सरकान ने अनुसुचित जाती के चात्रों के लिए 5 वर्ष तक पोस्ट मैट्रिक चात्र वृति के लिए 69,000 करोड रुपे सुलिकित के 1,366,000 गरीब बच्चों को मिलेगा लाभ प्रदेश में कोविड महमारी से स्वस्थ होने वालों की दर 97 प्रतिशत से आधिक हुई अब तक 2,42,000 मरीज स्वस्थ हुए और प्रदेश में ठंड का प्रकोप जारी बर्फीली हवा के कारण ठिठोरन बढ़ी बुलेटिन के शुरुआत इस संकल्प के साथ कोविड 19 महमारी के खिलाब देश एक जूठ होकर लड़ा है आप भी हमारे साथ सुरक्षा और बचाओ के तीन आसान एहतियाती उपायों का संकल्प लें कोविड 19 से बचाओ और सुरक्षित रहने के तीन उपाय मास्क लगाएं, दो गस दूरी है जरूरी सुरक्षिन दूरी रखें, हाथ रमू साफ रखें अब समाचार विस्तार से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधी के आंतरगत वित्तिय लाब की आगली किस्त वीडियो कॉन्फरेंस के जरिये जारी करेंगे नौ करोड से अधीक लाभार्ती किसान परिवारों के खातों में अठारा हजार कर रूपे से अधीक किराशी आंतरित की जाएगी पूर्वि प्रधानमंत्री आटल बिहारी वाजपेई की जैनती पर आयोजित कारिक्रम में श्री मोदी बिहार सहित छे राज्यों के किसानों से समवाद भी करेंगे कारिक्रम में भाग लेने वाले किसान प्रधानमंत्री किसान सम्मा निधी और किसानों के कल्यान के लिए सरकार द्वारा की गई आन्ने पहल के बारे में आपने आनुभव बताएंगे इस अफसर पर केंदरी क्रिशी मंत्री भी मौझूद रहेंगे। प्रधान मंत्री किसान सम्मानेधी योजना के अंतरगत प्रतिवर्ष लाभार्थी किसानों को 6-6,000 रुपए, 2-2,000 रुपए की तीन किस्तों में दिये जाते हैं। यह राशी सीधे लाभार्थियों के खा केंदरी समाजिक नयाय और अधिकारिता मंत्री थावर्चन गहलोत ने बताया कि इस वेवस्था से लगभग 1,36,000 ऐसे गरीब बच्चे अगले 5 वर्षों में उच्च सिक्षा वेवस्था का लाभ उठा सकेंगे जो कक्षा 10 के बाद पढ़ाई जारी नहीं रख पा रहे ह इस योजना का केंदरी भाग प्रतेक्ष धन अंतरन के माध्यम से चातरों के बैंक खातों में भीजा जाएगा करोड की धनराशी से अधिक की धनराशी चातरों के रूप में राज्यों को देंगे राज्य में कानून विवस्था और अपराद पर नियंतरन के लिए सभी समवेधनशी लिस्थानों पर शिगर ही CCTV कैमरे लगाए जाएंगे पटना में पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक में मुख्यमत्री नितीश कुमार ने पुलिस आधुनी की करण के लिए विस्थित यूजना बनाने का निर्देश दिया मुख्यमत्री ने कहा कि सभी समवेधनशी लिस्थानों पर CCTV कैमरे जल्द से जल्द लगाए जाएं ताकि विधी विवस्था पर पूरी मुस्तैदी से काम किया जा सके उन्होंने पुलिस की विशेश ट्रेनिंग पर बल देते हुए कहा कि इसके लिए सरकार सभी संसाधन उपलब्ज कराएगी और बिहार पुलिस एकेडमी में ही सभी तरह की ट्रेनिंग दी जाएगी मुख्यमत्री निदीश कुमान ने केंद्रिय नागर विमानन मंत्री को पत्र लिखकर दर्भंगा हवायड़े का नाम कवी कोकिल विद्यापती के नाम पर रखने का फिर आग रह किया है इसके रावा उन्होंने दर्भंगा हवायड़े के विस्तार और मूलभूत सुविधाओं को बढ़ाने को कहा है प्रदेश में कोविड-19 से अब तक 2,42,244 मरीज स्वस्थ हो चुके हैं पिछले 24 गंटों में 309 लोगों को उपचार के बाद छुटी दी गई स्वस्थ होने के दर 97.42 प्रतिशत है वहीं एक दिन में 640 नय मामलों की पुस्थी के साथ ही कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर 2,48,668 हो गई है पिछले 24 गंटों के दरान सबसे अधिक 257 मामले पटना जिले से सामने आये हैं वहीं औरंगाबाद से 73 मामलों की पुस्थी हुई है आन्ने जिलों से भी पॉजितिव मामले दर्ज किये गए हैं इसी अधि में 5 मरीजों की मौत के साथ ही कुरोना से मरने वालों का आंकड़ा बढ़कर 1366 हो गया है प्रदेश में फिलाल सक्रिय मामलों की संख्या 500056 है वरिस्ट चिकिस्ता विशेशगे डॉक्टर नरेंद सैनी ने कुरोना वाइरस संक्रमन से सुरक्षित रहने के लिए लोगों से सभी एहतियाती उपायों का पालन करने की अपील की है उन्होंने कहा कि टीका आने के बाद भी लोगों को टीका करन की अपनी बारी के लिए सरकार के निर्देशों के अनुसार गदम उठाना चाहिए हमें ग्यान लगता होगा कि हम लोग सकमें ना हो इस प्रिमारी से जिसके लिए बार-बार कहते हैं कि वैक्षिनेशन जब तक नहीं आता तब तक हमें शोशल डिस्टेंज मिंटेंड रखना है मास्ट रखना है, अपने हातों को बार-बार साफ करना है और भी भार की जगाउं से दूर रहना है हमें समझना भी होगा कि एक बारी में इतने सारे वैक्षिनेशन नहीं बजबते है इसलिए यदि वैक्षिनेशन आ भी जाए तो उसके लिए जो गौर्ण्मेंट प्रियार्टी दे उसको हम ध्यान से सुने और उसी के अनुस्तार हम अपने वैक्षिनेशन का इंसार स्वास्ति मंत्राले ने एलेक्ट्रोनिक्स और सुचना प्रदौग की मंत्राले के साथ मिलकर कोविड वैक्षिन इंटिलिजेंस नेटवर्क कोविन प्रणाली को मजबूत करने के लिए ग्रैंड चैलेंज की शुरुआत की है इसका इस्तेमाल देश भर में कोविड वैक्षिन वित्रन तंत्र को प्रभावी बनाने में किया जाएगा सुचना प्रदौगी की मंत्री रवी शंकर प्रसाद ने इसके लिए नवाचार करताओं और स्टार्ट अप्स को आमंत रिद किया है मंत्राले के स्टार्ट अप हब MSH पोर्टल पर शुरू किये गए इस चैलेंज के तहट प्रतिभावान और नवाचार संबंधी स्टार्ट अप्स तथा उभरते प्रदौगी की विशेशग्यों को भाग लेने के लिए आमंत रिद किया गया है प्रधामति नरेंदर मोदी रविवार 27 दिसंबर को सुबा 11 बजे आकाश्वणी पर मन की बात कारिक्रम में देश और विदेश मिर्स्थित लोगों के साथ अपने विचार साजह करेंगे और विचार साजह कर सकते हैं ये कारिक्रम आकाश्वणी और दूरदशन के सभी नेटवर्क और आकाश्वणी समाचार की वेबसाइट www.newsonair.com और News on AIR मोबाइल एप पर भी प्रसारिद किया जाएगा आकाश्वणी दूरदशन समाचार प्रधामुत्री कार्याले तथा सूचना और प्रसारण मंत्राले के यूट्यूब चैनलों पर भी इसे लाइव स्ट्रीम किया जाएगा प्रादेशिक समाचार आप आकाश्वणी पटना से सुन रही है राजधानी पटना समेथ पूरा प्रदेश ठंड की चपेट में है उत्तर पश्यम से चलने वाली बरफिली हवाओं के कारण तापमान में लगातार गिरावट दर्ज हो रही है पिछले 24 गंडों के दोरान गया प्रदेश का सबसे ठंडा इस्तान रहा जहां नियूंतम तापमान 5.3 डिग्री सिल्सियस दच किया गया पश्यम और पूर्वी चंपरण गोपाल गंच, दर्भंगा और सितामडी सहित कई अनजिलों में कोल्ड डे की स्थिती देखी गई मौसम वेग्यानिक रविंदर कुबा ने बताया कि 27 डिसंबर से पूरे प्रदेश में पश्यमी विक्षोब फिल से सक्रिय हो जाएगा इसे दिन और रात में 4-5 डिग्री सिल्सियस तापमान गिरने की संभावना है इधर शीत लहर की बढ़ते प्रकोप को देखते हुए उपमुखे मंत्री और आपदा प्रवंदन मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने पूरे प्रदेश के अंचल अस्तर के प्रमुख स्थानों पर अलाओ जलाने की विवस्था को लेकर आधिकारियों को निर्देश दिये हैं इधर कोरे के कारण द्रिशिता कम होने से सडक, रेल और हवाई यातायात प्रभावित हुआ है प्रदेश से होकर गुजरने वाली कई रेलगाणियां घंटों विलंब से चल रही हैं पटना एरपोर्ट पर एक दर्जन से आधिक विमानों की आवजाही में देरी हुई है केंडर सरकान ने भारत नेपाल सीमा शित्र इस्थित रज्जी के पांच सिक्षन संस्तानों में एन्सिसी की इकाईयों के विस्तार को मन्जूरी दे ली है यहां ट्रेनिंग की शुरुआत प्रधानमती नरेंदर मोदी आगले वर्ष जनवरी में राश्टी अस्तर पर करेंगे एन्सिसी के बिहार जहर्खन के अपर महानिदेशक मेजर जनरल एम इन्रबालन ने बताया कि सीमानचल इलाखों में एन्सिसी कडेट्स को भारत नेपाल सीमा पर तैनाथ एस अभियान के तहट नए एन्सिसी कडेट्स को विशेश ट्रेनिंग दी जाएगी राजी के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों के जूनियर डॉक्टर आज दूसे दिन भी हरताल पर हैं जूनियर डॉक्टर्स की अनिशित कालिन हरताल के कारण आस्पतालों में एमेर्जनसी और OPD सेवाएं बाधित हैं हालाकि जूनियर डॉक्टरों ने कोरोना मरीजों के इलाज की दूटी को हरताल से बाहर रखा है ये सभी जूनियर डॉक्टर चात्र विल्ती में बढ़ोत्री की मांग को लेकर हरताल पर हैं पटना उच्छी नेयाले में चार जन्वरी से सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन करते हुए फिजिकल सुनवाई होगी इससे पहले कोरोना संक्रमन के खत्रे को देखते हुए नेयाले में वीडियो कॉन्फरेंसिंग से वर्चुल सुनवाई हो रही थी पटना हाई कोट के महा निबंधत ने बताया कि सभी दिशानरेशों का पालन करते हुए तेईस कोट रूम को फिजिकल सुनवाई के लिए तैयार किया गया है कोट रूम में वैसे वकीलों को ही प्रवेश की अनुमती दी जाएगी जिनका केस सुनवाई के लिए सुची बद्ध होगा रेलवे ने दर्भंगा से नर्कटिया गंज तक रेल लाइन का दोहरी करण की मंजूरी दी है इसके अंतरगा दर्भंगा से सीतामडी रक्सॉल होते हुए नर्कटिया गंज स्टेशन तक रेलवे लाइन का दोहरी करण कारे किया जाएगा इधर समस्तीपूर रेल मंडल के अंतरगा सहरसा पूर्णिया कोट के बीच वश 2022 से एलेक्टिक ट्रेन के परिचालन के लिए लगभग 82 किलोमीटर रेल खंड के विदुती करण के लिए सर्वे का काम शुरू कर दिया गया है पूर्वे मदरेल के और से 31 दिसंबर तक चलाई जाने वाली इंटरसिटी ट्रेनों की परिचालन अवधी बढ़ा दी गई है पूर्वे मदरेल के मुखे जनसंपर कदिकारी राजेश कुबा ने बताया कि अगले एक महिने तक इंटरसिटी ट्रेनों के परिचालन अवधी में विस्तार किया गया है सेजन घुटाले में 100 करोड की अवैद निकासी के एक मामले में प्रात्मी की दर्ज की गई है इस घुटाले में अब तक दो दर्जन से अधीक प्रात्मी की दर्ज हो चुकी है सभी मामलों की जांच CBI कर रही है पटना एम्स में सामानने मरीजों के लिए OPD सेवा 28 दिसंबल से शुरू होगी इसमें प्रति दिन प्रति एक विभाग में 20 नए मरीजों को देखा जाएगा एम्स के अधिक्षक डॉक्टर सी एम्स सिंग ने बताया कि मरीजों को इलाज के लिए एक दिन पहले निबंदन कराना होगा और सभी मरीजों को मास्क पहनना आनिवारे होगा प्रदेश के सभी विश्विद्याले और कॉलेजों के लिए अवकाश कैलेंडर घोशित कर दिया गया है इस कैलेंडर में 91 दिन का अवकाश और 30 दिनों का ग्रिश्म कालीन अवकाश घोशित है अब पटना से प्रकाशित प्रमुक समाचार पत्रों की सुर्खियां आज के सभी समाचार पत्रों ने अलग-अलग खबरों को प्रमुकता से प्रकाशित किया है हंदुस्तान ने कोविड वैक्सिन की खबर को प्रमुकता से प्रकाशित करते हुए लिखा है कोवेक्सिन 6-12 महीने तक असरदार दैनिक जागरन की सुरकी है बियार लोग सेवायोग ने ऑनलाइन परिक्षा फॉर्म बरने संबंदी नियमों में अभ्यरतियों की परिशानी को लेकर बदलाओ किया दैनिक भासकर का शीशक है नियोजिस सिक्षकों के तबादले के लिए तैयार हुआ सॉफ्टवेर दिव्यांग और मैला सिक्षकों का ही किया जाएगा तबादला राध्धानी पटना में गंगा नदी की किनारे बन रहे सरलक की खबर को प्रमुक्ता से प्रकाशित करते हुए प्रभात खबर ने लिखा है गंगा पाथवे पर अगस्त से दोडेंगी गाडियां आठ जगों पर अशोक राजपत से जुड़ेगा और अबंत में मुख्य समाचार एक बार फिर प्रधानमत्री नरे नर्मूदी कल किसान सम्मा निधी योजना के अंतरगत नौ करोड से अधीक किसान परिवारों के खाते में आठारा हजार कर रुपे से अधीक की राशी अंतरित करेंगे केंद सरकार ने अनुसुचित जाती के चातरों के लिए पांच वर्ष तक पोस्ट मैट्रिक चातर विर्थी के लिए 69,000 करोड पे सुर्किर्थ किये एक करोड 36 लाग गरीब बच्चों को मिलेगा लाभ प्रदेश में कोविड महमारी से स्वस्ट होने वालों की दर 97 प्रतिशत से आधिक हुई आप तक 2,42,000 मरीज स्वस्ट हुए और प्रदेश में ठंड का प्रकोब जारी बरफिली हवा की कारण ठिठुरन बढ़ी कोविड 19 से बचाओ और सुरक्षित रहने के तीन उपाए मास्क लगाएं, दो गस दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ रमू साफ रखें